तो बच्चों, इस एक्टिविटी से हमने जाना कि इस धारावाही वृत्तीय लूप के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की बल रेखाएं कैसी होंगी। इसके केंद्र में हम देखें तो ये बल रेखाएं आपके कागज तल के लंबवत अंदर की ओर होंगी, यदि ये वृत्तीय लूप आपके कागज तल पर रखा गया होगा। अब बायो-सावर्ट के नियम का इस्तेमाल कर कर हम इस केंद्र पर ही इस वृत्तीय लूप के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। इसके लिए हमने ये वृत्तीय लूप लिया है जो कि आपके कागज तल पर रखा गया है। इसका केंद्र O है और इसमें तीर के निशान में ही विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है, यानी कि इस पर्टिकुलर स्थिति में धारा क्लॉकवाइज प्रवाहित हो रही है। अब इस धारावाही वृत्तीय लूप के कारण इस केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। अब इस वृत्तीय लूप में, इस वृत्ताकार धारावाही चालक तार में हम एक धारा अवयव लेंगे, जिसे यहाँ पर हमने ए बी से दर्शाया है। ये अल्प लंबाई का होगा जिसे हम डी एल से प्रदर्शित करते हैं। अब इसकी जो केंद्र बिंदु से दूरी होगी ये तो इस वृत्त की त्रिज्या ही होगी, इसलिए हम यहाँ पर ये अल्पांश से दूरी आर ले रहे हैं। और हम जानते हैं कि वृत्त की त्रिज्या वृत्त की परिधि पर सदैव ही लंबवत होती है। ये अल्पांश एक सरल रेखा के रूप में होगी क्योंकि इसकी लंबाई बहुत ही कम है, तो ये इस वृत्त की त्रिज्या पर लंबवत होगी, इसीलिए इस अल्पांश dl और इस वृत्त की त्रिज्या के बीच का कोण 90 डिग्री होगा। अब बायो-सावर्ट का नियम यहाँ पर इस्तेमाल करें तो इस अल्पांश dl के द्वारा इस केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र होगा dB बराबर mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square. किंतु इस चित्र के अनुसार थीटा बराबर 90 डिग्री है क्योंकि I D L स्पर्श रेखा के अनुदिश होती है तथा त्रिज्या स्पर्श रेखा के लंबवत होती है, तो साइन थीटा बराबर यानी कि साइन 90 बराबर होगा 1। समीकरण एक में मान रखने पर हमें मिलेगा dB बराबर mu zero upon four pi I D L upon R square. दाएं हाथ के नियम के अनुसार हमने देखा कि इस क्षेत्र की दिशा कागज तल के लंबवत अंदर की ओर होगी और इस वृत्ताकार लूप को इसी प्रकार के कई अवयवों में विभाजित कर सकते हैं और सभी अवयवों का केंद्र O पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कागज तल के लंबवत नीचे की ओर ही होगी, अतः एक ही दिशा में होगी। इसलिए केंद्र O पर कुल चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए हम सभी अवयवों के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का योग करेंगे, यानी कि समाकलन करेंगे। तो B बराबर हो जाएगा समाकलन dB अब dB का मान इस सूत्र में रख देते हैं तो B बराबर होगा समाकलन mu zero upon four pi I D L upon R square. यहाँ पर धारा I का मान नियत है, इस वृत्ताकार लूप की त्रिज्या भी नियत है, तो ये दोनों ही समाकलन से बाहर हो जाएंगे। तो हम लिख सकते हैं B बराबर mu zero upon four pi I upon R square integration of D L. ऐसे ही वृत्त की परिधि पर छोटे-छोटे dl को जोड़ते जाएं तो ये पूरे वृत्त की परिधि का निर्माण करते हैं। तो इंटीग्रेशन ऑफ dl बराबर होगा वृत्त की परिधि यानी कि टू पाई आर. तो हम लिख सकते हैं B बराबर mu zero upon four pi I upon R square into two pi R. इसे हल करें तो आर का मान न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाएगा, तो हमें मिलेगा B बराबर mu zero upon four pi two pi I upon R. और इसे आगे हल करें तो B बराबर होगा mu zero I upon two R. यदि लूप के स्थान पर हम n फेरों वाली कुंडली लें तो यहाँ पर धारा का मान n गुणा बढ़ जाएगा, तो चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा B बराबर mu zero N I upon two R. तो इस प्रकार हमने इस धारावाही चालक वृत्तीय तार के कारण इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात की और इसके सूत्र अनुसार हम देखें तो ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निर्भर करती है इस कुंडली में फेरों की संख्या पर। मतलब यदि इस वृत्त में हम कई फेरे लेते हैं तार के, तो जितने ज़्यादा फेरे होंगे केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उतनी ही अधिक होगी, क्योंकि यहाँ पर B समानुपाती है N के। ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निर्भर करती है इस तार में, इस वृत्तीय लूप में प्रवाहित होने वाली धारा के। जितनी अधिक धारा होगी कुंडली में, केंद्र में तीव्रता उतनी ही अधिक होगी। तो कई बार ऐसी स्थिति आती है कि हम किसी भी वृत्तीय लूप में धारा का मान नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि अत्यधिक धारा का इस्तेमाल करना सुरक्षित नहीं होता। तो उस कंडीशन में हम धारा के मान को बढ़ाने के स्थान पर हम उस तार में फेरों की संख्या को बढ़ा देते हैं, क्योंकि फेरों की संख्या बढ़ाने से भी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान बढ़ाया जा सकता है।
ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निर्भर करती है इसकी त्रिज्या पर। इसकी त्रिज्या के साथ व्युत्क्रमानुपाती का संबंध है। इसका मतलब यदि ये जो वृत्तीय तार हमने लिया है इसकी त्रिज्या कम होगी तो इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिक होगी, और त्रिज्या बढ़ा देते हैं, बड़ा वृत्तीय लूप लेते हैं तो केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम होगी। साथ ही ये निर्भर करता है इस, अ, प-, वृत्तीय तार के आसपास मौजूद माध्यम पर। हमने यहाँ पर म्यू ज़ीरो लिखा है। म्यू ज़ीरो तब लिखा जाता है जब यहाँ पर कोई माध्यम उपस्थित ना हो, वहाँ पर निर्वात हो। वैसे बात हम करते हैं निर्वात की, लेकिन जब हम पृथ्वी पर कार्य करते हैं, कोई भी परीक्षण करते हैं, तो उस समय यहाँ पर वायु तो मौजूद होता है, तो म्यू ज़ीरो वायु या निर्वात के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन वायु या निर्वात के स्थान पर कोई अन्य माध्यम हो तो वहाँ पर यहाँ हम उस माध्यम की चुंबकशीलता लिखते हैं। तो ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता माध्यम की चुंबकशीलता के भी समानुपाती होती है। मतलब हम ऐसा माध्यम ले रहे हैं जिसकी चुंबकशीलता अधिक होगी तो वहाँ पर केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी अधिक होगी। अब आइए इस पर आधारित हम एक आंकिक प्रश्न करते हैं।
एक समतल वृत्तीय कुंडली का व्यास 10 सेंटीमीटर तथा फेरों की संख्या 25 है। यदि इसमें 4 एम्पियर की धारा प्रवाहित की जाए तो उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी? प्रश्न में दिया गया है व्यास 10 सेंटीमीटर है, व्यास यानी कि त्रिज्या का डबल, तो हम लिख सकते हैं टू are बराबर 10 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ से आर बराबर हो जाएगा 5 सेंटीमीटर, और यदि इसे मीटर में कन्वर्ट करें तो हम इसे 100 से भाग देंगे तो ये हो जाएगा five into ten to the power minus two metre. बहने वाली धारा आई बराबर 4 एम्पियर है तथा एन बराबर 25, तो सूत्र अनुसार बी बराबर होता है mu zero N I upon two R. Mu zero का मान होता है four pi into ten to the power minus seven, N पच्चीस था, धारा की मात्रा 4 ampere upon two into five into ten to the power minus two, और इन सबको हल करने पर बी बराबर one point two six into ten to the power minus three tesla प्राप्त होगा।
अब आइए हम बायो-सावर्ट के नियम का अगला अनुप्रयोग देखते हैं। हमने यहाँ पर एक वृत्तीय धारावाही चालक लिया है और यहाँ पर तीव्रता इसके केंद्र के अक्ष पर किसी बिंदु पर ज्ञात करनी है। मान लीजिए हमने एक वृत्तीय कॉइल लिया है, एक वृत्ताकार धारावाही चालक तार ली है।
इसका केंद्र O है और इसके केंद्र के अक्ष पर, यानी कि एक ऐसी रेखा ली है हमने जो कि इस कुंडली के लंबवत हो, इस वृत्तीय तार के लंबवत हो और इसके केंद्र से गुजरे, उसे हम इसे अक्ष के नाम से जानते हैं। तो इसके अक्ष पर हमने एक बिंदु लिया जिसे हम दर्शा रहे हैं P से। इस लूप में तीर की दिशा में ही आई धारा प्रवाहित हो रही है और ये जो बिंदु हमने लिया है ये इसके केंद्र से x दूरी पर स्थित है। मान लीजिए ये वृत्तीय लूप आपके कागज तल के लंबवत है, तो इसका अक्ष आपके कागज के तल में होगा। अब इस वृत्तीय कुंडली के द्वारा इस P बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले हम इस वृत्तीय लूप को छोटे-छोटे धारा अवयव में बांट देते हैं। यहाँ पर मान लीजिए हमने A बिंदु पर dl अल्प लंबाई का एक धारा अवयव लिया है। अब ऐसे ही इसके जस्ट विपरीत यानी कि 180 डिग्री एंगल बनाते हुए हम इस वृत्तीय लूप के दूसरे छोर में भी एक धारा अवयव ले सकते हैं उतनी ही लंबाई का, जो इसके जस्ट विपरीत दिशा में होगा। अब यहाँ से हम ये देखते हैं कि A और A dash ये दोनों ही बिंदु P से समान दूरी पर है। वैसे ही हम इस वृत्तीय लूप में कहीं पर भी एक अवयव लें तो उसके विपरीत 180 डिग्री के एंगल में जस्ट उसके सामने दूसरा धारा अवयव ले सकते हैं और ये सारे अवयव इस P बिंदु से R दूरी पर ही स्थित होंगे। अब मान लीजिए इस धारा अवयव A के कारण इस P बिंदु पर बायो-सावर्ट के नियम के अनुसार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी dB बराबर mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, जहाँ पर थीटा इस धारा अवयव dl और इस dl और बिंदु P को जोड़ने वाली रेखा यानी R के बीच का कोण होगा।
यहाँ जो थीटा हमने लिया है वो अवयव A और उसको बिंदु P से मिलाने वाली रेखा के बीच का कोण है, किंतु थीटा बराबर 90 डिग्री है, इसलिए साइन थीटा बराबर यानी कि साइन 90 बराबर 1 होगा और यह मान इस समीकरण में रखने पर हमें प्राप्त होगा dB बराबर mu zero upon four pi I D L upon R square. अब इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? इस क्षेत्र की दिशा अवयव A और उसको मिलाने वाली रेखा AP के सम्मिलित तल के लंबवत PQ दिशा के अनुदिश होगी, क्योंकि यहाँ पर हम किसी भी नियम का इस्तेमाल कर सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए, और हम जानते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अवयव dl और उस अवयव से उस बिंदु तक को जोड़ने वाली रेखा इन दोनों ही तल के लंबवत होती है और इसे हमने यहाँ पर PQ से दर्शाया है। तो इस dB की दिशा PQ दिशा के अनुदिश होगी। मान लीजिए एंगल APO बराबर फाई है, PN लंबवत है OP के। यहाँ से हम देख सकते हैं एंगल NPQ बराबर फाई होगा। बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र dB को दो घटकों में वियोजित किया जा सकता है, क्योंकि सभी सदिश राशि के दो घटक होते हैं। चूंकि dB भी एक सदिश राशि है, इसीलिए इसके दो घटक होंगे। पहला dB cos phi, यह अक्ष OP के लंबवत PN की दिशा में है, और दूसरा dB sin phi जो कि अक्ष OP के अनुदिश है। इस अवयव A के विपरीत 180 डिग्री के कोण में हमने एक दूसरा अवयव लिया है A dash, जो dl लंबाई का ही है, और इसके कारण बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी dB बराबर mu zero upon four pi I D L upon R square. ये दोनों अवयव के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता P बिंदु पर समान होगी, क्योंकि ये दोनों ही अवयव P बिंदु से समान दूरी पर हैं। ये दोनों ही अवयव समान लंबाई के हैं और इसमें समान धारा प्रवाहित हो रही है, इसलिए इनके द्वारा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान समान होगा। लेकिन अवयव A dash के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा अलग होगी। इसकी दिशा को हम PQ dash से दर्शाते हैं। इसकी दिशा अवयव dl और R के लंबवत तल पर होगी और इस चित्र में हमने इसे PQ dash से दर्शाया है। इसको भी पुनः दो घटकों में वियोजित किया जा सकता है। पहला dB cos phi अक्ष OP के लंबवत PN dash दिशा में, दूसरा dB sin phi अक्ष OP के अनुदिश। यहाँ PN और PN dash के अनुदिश घटक परिणाम में बराबर तथा विपरीत दिशा में है, अतः वो एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। स्पष्ट है कि लूप के समस्त अवयवों के कारण चुंबकीय क्षेत्र के वे घटक जो अक्ष OP के लंबवत हैं एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, किंतु अक्ष OP के अनुदिश समस्त घटक आपस में जुड़ जाएंगे।
क्योंकि ये सारे एक ही दिशा में हैं, अतः धारावाही वृत्ताकार लूप के अक्ष पर स्थित P बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता केवल इसके साइन घटकों का ही योग होगी। इसीलिए हम B बराबर लिखेंगे integration of dB sine phi. यहाँ पर हमने समाकलन का चिन्ह लगाया क्योंकि हम सारे घटकों को जोड़ रहे हैं। यहाँ पर dB का मान रखने पर हमें मिलेगा integration of mu zero upon four pi I dl upon r square into sine phi. किंतु समकोण त्रिभुज AOP में साइन फाई बराबर होता है लंब बटे कर्ण, और यहाँ पर लंब है OA और कर्ण है AP, तो यहाँ लिखेंगे साइन फाई बराबर आर अपॉन आर, जहाँ OA बराबर आर लूप की त्रिज्या है। इसे समीकरण में रखने पर हमें प्राप्त होगा B बराबर integration of mu zero upon four pi I D L upon r square into R upon R. यहाँ पर देखें म्यू जीरो नियतांक है, बहने वाली धारा का मान भी नियत है, इस वृत्ताकार लूप की त्रिज्या नियत है और इस वृत्ताकार लूप से इस P बिंदु की दूरी भी नियत है। इसलिए हम इन सारे नियतांकों को इस समाकलन से बाहर कर देंगे और समाकलन के अंदर केवल होगा dl, और ऐसे अल्प अवयव को हम जोड़ते जाएंगे तो ये इस वृत्ताकार लूप की परिधि बनाते हैं। इसलिए इंटीग्रेशन dl बराबर टू पाई आर होगा, यानी वृत्ताकार लूप की परिधि। अतः B बराबर होगा mu zero I R upon four pi r cube into two pi r. यहाँ से इसको हल करने पर हमें प्राप्त होगा B बराबर mu zero I R square upon two r cube. अब समकोण त्रिभुज AOP में पाइथागोरस प्रमेय लगाने से आर स्क्वायर बराबर r square plus x square, और यहाँ से आर बराबर प्राप्त होगा r square plus x square whole to the power one by two, और आर क्यूब करें यानी कि दोनों पक्षों पर हम, अ, क्यूब कर रहे हैं तो हमें मिलेगा आर क्यूब बराबर r square plus x square power में थ्री बाई टू, और यह मान इस समीकरण में रखने पर हमें प्राप्त होगा b बराबर mu zero I R square upon two bracket के अंदर r square plus x square power में थ्री बाई टू।
जब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र हमें ज्ञात हो चुका था इस समीकरण से, फिर हमने यहाँ पे आर क्यूब का मान क्यों रखा? क्योंकि इस डेरिवेशन में हमें किसी भी धारावाही वृत्ताकार लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी थी और इस समीकरण में म्यू जीरो आई और आर ये सारे नियतांक हैं और ये जो स्मॉल are है इस P बिंदु तक की दूरी थी। इस P बिंदु की दूरी इस वृत्ताकार लूप के अक्ष पर इसके केंद्र से ज्ञात करना चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर पाइथागोरस का प्रमेय लगाकर स्मॉल are को x के टर्म में कन्वर्ट किया। अब यदि इस वृत्ताकार लूप में n फेरे हो, यानी कि ये लूप के स्थान पर n फेरों वाली कुंडली हो, तो उस समय B बराबर होगा mu zero N I R square upon two R square plus x square whole to the power three by two. यदि वृत्ताकार कुंडली का केंद्र मूल बिंदु पर हो और इसका अक्ष x अक्ष के अनुदिश हो, तो हम वेक्टर फॉर्म में यानी कि सदिश रूप में सूत्र को लिख सकते हैं। सदिश b बराबर mu zero N I R square upon two R square plus x square power में three by two I cap, जहां पर आई कैप एक्स अक्ष के अनुदिश इकाई सदिश को दर्शाता है और यही धारावाही वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक है। इसमें कुछ विशेष स्थितियां भी हैं। यदि बिंदु P वृत्त के केंद्र पर हो, यानी कि इस O और बिंदु P के बीच की दूरी शून्य हो, तो हम लिख सकते हैं x बराबर जीरो और उस कंडीशन में हमें प्राप्त होगा B बराबर mu zero N I R square upon two R cube और यहाँ से B बराबर होगा mu zero N I upon two R. और ये समीकरण बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने एक वृत्ताकार धारावाही लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए निकाला था। दूसरी स्थिति, यदि बिंदु P केंद्र से अत्यधिक दूरी पर हो, यानी कि ये x का मान इस r के मान से बहुत बहुत अधिक हो, उस कंडीशन में हम x की तुलना में r को नगण्य मान सकते हैं और इसीलिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के समीकरण में यदि हम r को नगण्य माने x की तुलना में तो हमें प्राप्त होगा B बराबर mu zero N I R square upon two x square power में थ्री बाई टू। यहाँ से टू और टू कैंसिल हो जाएंगे तो हमें प्राप्त होगा mu zero N I R square upon two x cube. और जब हम दूरी के साथ चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन का ग्राफ बनाते हैं तो ये ग्राफ कुछ इस प्रकार होता है, क्योंकि समीकरण से यह स्पष्ट है कि B का मान x पर निर्भर करता है, अतः B का मान अधिकतम होगा यदि x बराबर जीरो होगा। तो B maximum यानी B का मैक्सिमम मान होगा mu zero N I R square upon two R cube और यहाँ से B maximum बराबर होगा mu zero N I upon two R. तो स्पष्ट है कि कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम होती है और केंद्र के दोनों ओर x बराबर plus minus R by two यानी कि राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड r बराबर टू दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन की दर dB upon dx अधिकतम होती है। यहाँ से हम देखें x बराबर plus minus R by two पर यह समीकरण कुछ इस प्रकार होगा, b बराबर mu zero N I R square upon two R square plus R upon two का square raise to the power three by two और इन सबको हल करने पर हमें प्राप्त होगा b बराबर four mu zero N I upon five root five R. और केंद्र के दोनों ओर x बराबर प्लस माइनस टू are दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी B बराबर mu zero N I R square upon two bracket के अंदर R square plus plus minus R square bracket बंद थ्री बाई टू। इन सबको हल करने पर हमें मिलेगा B बराबर mu zero N I upon four root two R. और इन्हीं मानों को लेकर ग्राफ प्रदर्शित किया गया है और यह ग्राफ दिखने में कुछ ऐसा होगा।
अब आइए इस सूत्र से जुड़ा हुआ हम एक अंकित प्रश्न बनाते हैं।
10 सेंटीमीटर त्रिज्या की 100 कसकर लपेटे हुए फेरों की किसी एक ऐसी कुंडली पर विचार कीजिए जिससे एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या है? इस प्रश्न में दिया गया है आर बराबर 10 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे। 10 सेंटीमीटर बराबर 10 into ten to the power minus two metre. फेरों की संख्या n बराबर 100 है और धारा का मान एक एम्पियर है। तो B बराबर होगा mu zero N I upon two R. Mu zero बराबर होगा four pi into ten to the power minus seven. और हम बाकी मान इस फॉर्मूले पे रखेंगे तो हमें प्राप्त होगा B बराबर two pi into ten to the power minus four. इसे आगे हल करते हैं हम, पाई का मान हम थ्री पॉइंट वन फोर लेंगे तो ये हो जाएगा two into three point one four into ten to the power minus four. और इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा B बराबर six point two eight into ten to the power minus four tesla.
अब बच्चों, हम चुंबकीय क्षेत्र से जुड़े हुए एम्पियर का परिपथीय नियम के बारे में चर्चा करते हैं। बच्चों, इससे पहले जब हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का अध्ययन कर रहे थे उसमें हमने गॉस का प्रमेय पढ़ा और जो महत्व गॉस के प्रमेय का विद्युत क्षेत्र में था वही महत्व एम्पियर के परिपथीय नियम का चुंबकीय क्षेत्र में है। गॉस का प्रमेय गॉसियन पृष्ठ पर ही लागू होता है, वैसे ही एम्पियर का प्रमेय एक एम्पियर लूप पर ही लागू होता है। जिस प्रकार गॉसीय पृष्ठ की हम केवल कल्पना मात्र करते हैं, उसी प्रकार हम एम्पियर के भी परिपथ की यानी कि एम्पियर लूप की कल्पना मात्र करते हैं और उस लूप पर ही हम एम्पियर का परिपथीय नियम लागू कर सकते हैं।
इस नियम की आवश्यकता हमें चुंबकीय क्षेत्र में क्यों पड़ती है, आइए इस एनिमेशन के जरिए समझते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एक धारावाही चालक तार है और इसमें इस तीर के निशान की दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है। हम जानते हैं कि किसी भी चालक तार में धारा प्रवाहित होगी तो उसके चारों ओर उस तार के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा और यह चुंबकीय क्षेत्र समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में होगा। मान लीजिए यह चुंबकीय क्षेत्र हम B से दर्शा रहे हैं। अब मान लीजिए हम इसी तल पर एक बंद परिपथ कंसीडर करते हैं, एक क्लोज्ड लूप लेते हैं। यह लूप इस प्रकार लिया गया है कि इसके प्रत्येक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा स्पर्श रेखीय रूप से कार्य कर रही है।
मान लीजिए हमको इसी बंद लूप के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, तो हम इस लूप पर एक छोटा सा अवयव dl लेंगे और इस dl अवयव पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इस dl और चुंबकीय क्षेत्र B का गुणनफल होगा। और हमको इस बंद लूप के लिए यदि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है तो ऐसे ही छोटे-छोटे सेगमेंट्स या यूँ कहें कि ऐसे ही अल्प dl का ये योग होगा और इसे कैलकुलेट करना इतना आसान नहीं है। और इसी समस्या का समाधान करने के लिए ही एम्पियर का परिपथीय नियम दिया गया। एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुसार निर्वात में किसी बंद वक्र के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन उस वक्र द्वारा घिरी कुल रेखा I का म्यू नॉट गुना होता है, क्योंकि यहाँ पर इस छोटे-छोटे अवयवों के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र को जोड़ना एक कठिन कार्य था, इसलिए यहाँ पर हमने समाकलन का सहायता लिया है। और इसीलिए एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुसार हम गणितीय रूप में लिख सकते हैं समाकलन क्लोज्ड लूप का B dot D L बराबर म्यू नॉट आई, जहाँ म्यू नॉट निर्वात की चुंबकशीलता है। और ये जो सिंबल दिख रहा है इंटीग्रेशन इस बंद परिपथ का, ये बंद वक्र के परितः समाकलन बताता है और आई वक्र द्वारा घिरी गई धारा है।
तो एम्पियर का परिपथीय नियम लागू करने के लिए जो हम लूप चुनते हैं उसका चयन किस प्रकार किया जाना चाहिए। इस लूप में कुछ विशेषताएं होती हैं, मतलब इस लूप का चयन ऐसा होना चाहिए कि इस पर B स्पर्श रेखीय हो तथा B यानी चुंबकीय क्षेत्र का मान यहाँ पर एक समान हो। ये जो हमने लूप लिया है उस पर B अभिलंबवत हो या फिर इस B का मान इस लूप पर शून्य हो। अगर ये तीनों में से कोई एक भी क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो रही है तो हम उसको फॉलो करते हुए एम्पियर के लूप का चयन कर लेते हैं।
बिंदु P से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखा वृत्ताकार होती है, अतः R त्रिज्या के वृत्त के चारों ओर B का रेखीय समाकलन integration of B dot dl, यहाँ पर हमने क्लोज्ड लूप के लिए बनाया है क्योंकि ये जो एम्पियर का परिपथ हम लेते हैं वे एक बंद वक्र होता है, इसलिए हम समाकलन के ऊपर ये गोला लगाते हैं जो कि बंद वक्र को या बंद परिपथ को दर्शाता है। अब ये दो सदिश राशियां हैं B और dl, इनके बीच में डॉट प्रोडक्ट है, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे B dl cos theta। यहाँ पर थीटा कोण है B और dl के बीच का, और B और dl के बीच का कोण इस स्थिति में शून्य है, इसलिए हम यहाँ पर cos 0 लिखेंगे और cos 0 का मान होता है 1, तो हमें प्राप्त होगा integration of B dl।
अब समीकरण एक से b का मान यहाँ रखने पर हमें प्राप्त होगा integration of mu naught I upon two pi r into d L. यहाँ पर म्यू जीरो नियतांक है, आई प्रवाहित होने वाली धारा का मान भी नियत है, टू पाई ये भी नियतांक है और इस एम्पियर के परिपथीय लूप की त्रिज्या भी नियतांक है, इसलिए हम इसे इंटीग्रेशन से बाहर निकाल देंगे और समाकलन होगा इस अवयव का, डीएल का। और जब ऐसे अवयव को जोड़ा जाएगा इस एम्पियर के परिपथ में तो ये एक वृत्ताकार लूप का निर्माण करते हैं, यानी कि डीएल का समाकलन इस वृत्ताकार लूप की परिधि होगी। तो हम इंटीग्रेशन ऑफ डीएल बराबर लिखेंगे टू पाई आर, जहां आर इस वृत्त की त्रिज्या है। तो समाकलन बी डॉट डीएल बराबर होगा mu zero I upon two pi r into two pi r. Two pi r two pi r से कैंसिल हो जाएगा। So integration of B dot D L बराबर होगा म्यू जीरो आई, और यही एम्पियर का परिपथीय नियम है।
तो आइए अब हम एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग करके अलग-अलग आकृति की चालक तार के लिए अलग-अलग परिस्थिति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। सबसे पहले हम एक सीधा लंबा चालक तार लेते हैं। ये सीधे लंबे चालक तार के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र एक सम केंद्रीय वृत्त के रूप में होगा। यहाँ पर हमने एक चालक तार लिया है एक्स वाई, जो कि आपके कागज तल पर रखा गया है। अब इससे उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र आपके कागज तल के लंबवत होगा। मान लीजिए हमको बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, जो कि इस चालक तार एक्स वाई से आर दूरी पर स्थित है। मान लीजिए इस चालक तार एक्स वाई में धारा एक्स से लेकर वाई की ओर प्रवाहित हो रही है, यानी कि ऊपर की ओर यहाँ पर धारा प्रवाहित हो रही है। अब एम्पियर का परिपथीय नियम आ, लागू करने के लिए हमें एक एम्पियर लूप लेना होगा। तो हम ऐसा लूप चयनित करेंगे जो कि बिंदु P से भी गुजरे और यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी एक समान हो। तो इसके लिए हम जो लूप चयन करेंगे वो एक वृत्ताकार ही होगा।
जो कि इस कागज तल के लंबवत होगा और इसके प्रत्येक बिंदु पर यदि आप स्पर्श रेखा खींचेंगे तो वो स्पर्श रेखा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बताएगा और ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक समान होगी, क्योंकि इस लूप पर आप किसी भी बिंदु को लें, कोई भी अल्पांश आप यहाँ पे कंसिडर करें तो वो इस चालक तार एक्स वाई से समान दूरी यानी कि आर दूरी पर ही स्थित होगा, क्योंकि सारे इस वृत्त के परिधि पर ही आएंगे तो ये सारे समान दूरी पर होंगे, इसलिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक समान होगी। तो यहाँ पर हमने एम्पियर लूप लिया है जो कि वृत्ताकार है, जिसकी त्रिज्या आर है। अब एम्पियर के परिपथी नियम के अनुसार integration of B dot D L बराबर हो जाएगा म्यू नॉट आई. इसे हम पहला समीकरण दे देते हैं। लेकिन यदि हम एम्पियर का परिपथीय नियम इस्तेमाल नहीं कर रहे होते, उस कंडीशन में बी डॉट डी एल बराबर होता, यहाँ पे बी और डी एल दोनों सदिश राशियां हैं। यहाँ हम देखें तो बी की दिशा निकालेंगे तो एक स्पर्श रेखा डालेंगे इस वृत्तीय लूप पर, और इस वृत्तीय लूप पर ये डीएल उसकी परिधि पर ही आएगा। तो बी की दिशा और डीएल की दिशा दोनों एक ही होंगी, यानी कि हम यूं कह सकते हैं बी और डीएल के बीच का कोण शून्य होगा, दोनों एक ही दिशा में होंगे। चूंकि इन दोनों सदिशों के बीच में डॉट प्रोडक्ट है, हम लिख सकते हैं B D L cos theta. Theta B और डीएल के बीच का कोण है जो कि जीरो है इस स्थिति में, और कॉस जीरो का मान होता है वन, तो हम लिखेंगे integration of B dot D L. यहाँ पर बी का मान नियत है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि अब कोई भी अल्पांश इस लूप पर लेंगे, छोटे-छोटे धारा अवयव लेते हैं तो वो आर दूरी पर ही होंगे, और दूरी समान होने के कारण यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान भी समान होगा। इसलिए इंटीग्रेशन के बाहर कर देंगे हम बी को, क्योंकि ये एक नियत राशि है। इंटीग्रेशन हो जाएगा केवल डीएल का, और फिर छोटे-छोटे धारा अवयव को हम पूरे वृत्त की परिधि पर जोड़ें तो हमको मिलेगी वृत्त की परिधि। तो B integration of dl हमको मिलेगा बी टू पाई आर. इसे हम समीकरण दो देते हैं। समीकरण एक और दो दोनों से हम देखें तो हम इसको लिख सकते हैं बी टू पाई आर बराबर म्यू नॉट आई. यहाँ से बी बराबर होगा mu naught I upon two pi R.
ये किसी भी धारावाही सीधे लंबे चालक तार के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने का सूत्र है और यही सूत्र हमको बायोट सावर्ट लॉ से भी प्राप्त हुआ था। तो बच्चों, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि किसी भी लंबे सीधे चालक तार, धारावाही तार के कारण किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। तो यदि वहां पे केवल ज्ञात कीजिए दिया रहता है तो आप दोनों मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली ये दिया गया होगा कि बायो सावर्ट के नियम से सॉल्व करना है तो आप उस मेथड से करिए, और एम्पियर के परिपथीय नियम से सॉल्व करना है तो आप इस मेथड से सॉल्व कीजिए। वैसे हमने देखा कि जब हम एम्पियर का परिपथीय नियम लागू करते हैं तो ये डेरिवेशन और भी आसान हो जाता है। अब हम एम्पियर के परिपथीय नियम का अगला अनुप्रयोग देखते हैं। इसकी सहायता से हम किसी परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। अब ये परिनालिका क्या होती है? बच्चों, जब हम एक तांबे की तार को एक वृत्ताकार रूप में बार-बार लपेटें तो वो एक कुंडली का निर्माण करते हैं। ये वृत्ताकार कुंडली होती है। लेकिन यदि इसी तार को हम लपेटते हुए आगे की ओर खींचते जाएं तो एक स्प्रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है और इसी स्प्रिंग लाइक स्ट्रक्चर को हम हेलिकल स्ट्रक्चर या फिर कुंडलिनी आकार कहते हैं और ये परिनालिका कहलाती है। एक्चुअली परिनालिका बनाने के लिए हम कोई विद्युत रोधी पदार्थ लेते हैं जो कि बेलनाकार होता है, जैसे कि चीनी मिट्टी या एस्बेस्टस, और इस पर ही हम तांबे के विद्युत रोधी तार को लपेटते जाते हैं और लपेटते हुए जो स्ट्रक्चर बन जाता है वो सोलेनॉइड कहलाता है। ये जो सोलेनॉइड है ये एक, अ, नियंत्रित चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए उपयोग में लाया जाता है और इसकी सहायता से इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाए जाते हैं, या यूं कहें कि धारावाही सोलेनॉइड एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह ही काम करता है। यदि इस, अ, परिनालिका के अंदर इसके क्रोड में हम कोई आयरन का टुकड़ा रख दें या चुंबकीय पदार्थ डाल दें तो जैसे ही हम इस सोलेनॉइड में धारा को प्रवाहित करेंगे, इस सोलेनॉइड में धारा के प्रवाह से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा और उस चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से जो इसके अंदर लोहे का टुकड़ा है वो भी चुंबक की तरह व्यवहार करने लगेगा जब तक उस सोलेनॉइड में धारा प्रवाहित हो रही है। और जैसे ही हम धारा का प्रवाह बंद कर देंगे ये वापस लोहे का टुकड़ा बन जाता है। और इस प्रकार हम देखें तो सोलेनॉइड एक आर्टिफिशियल चुंबक बनाने के काम आता है, जिसका प्रभाव तब तक ही रहता है जब तक सोलेनॉइड में धारा प्रवाहित हो रही है। जब हम सोलेनॉइड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग धारा प्रवाहित करते हैं तो कभी-कभी उसके अंदर रखा हुआ लोहे का टुकड़ा परमानेंटली मैग्नेट की तरह काम करने लगता है और इस प्रकार हम यहाँ पर परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए भी सोलेनॉइड का इस्तेमाल करते हैं।
तो सोलेनॉइड की सहायता से टेम्पररी और परमानेंट दोनों प्रकार के मैग्नेट्स बनाए जा सकते हैं। अब ये सोलेनॉइड जब तक इसमें धारा प्रवाहित होती है, मैंने कहा ये चुंबक की तरह कार्य करता है। तो इसका चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा, आइए हम इसको एक एनिमेशन से समझने की कोशिश करते हैं। हमने एक वृत्ताकार कुंडली के लिए चुंबकीय क्षेत्र देखा था और हमने जाना कि वृत्ताकार कुंडली के चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र रहता है वो कॉन्सेंट्रिक रिंग्स के रूप में होता है, सम केंद्रीय वृत्तों के रूप में। और सेंटर में देखें तो ये चुंबकीय बल रेखाएं समांतर हो जाती हैं। यदि ऐसा ही एक और वृत्ताकार रूप में इसके सामने रख दूं तो ये जो कॉन्सेंट्रिक रिंग्स हैं इनके फेरे के पास वो अपनी आकृति को परिवर्तित करने लगते हैं। और ऐसे ही कई वृत्ताकार लूप हम लाइन से रखते जाएं एक दूसरे के समांतर, तो ये चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को प्रभावित करती हैं और इनकी आकृति बदल जाती है। और जब बहुत सारे वृत्ताकार लूप लाइन से समांतर एक दूसरे के रखे जाते हैं तो इसका चुंबकीय क्षेत्र बिल्कुल एक बार मैग्नेट के चुंबकीय क्षेत्र जैसा होता है। और दोनों की बल रेखाओं को देखें तो ये यहाँ पर एक जैसे लगती हैं। जबकि हमने वृत्ताकार कुंडली के लिए देखा था तो वो बार मैग्नेट से रिजेंबल कर रही थी, पर बार मैग्नेट जैसे नहीं थी, क्योंकि उसके चारों तरफ जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था वो समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में था, जबकि बार मैग्नेट से जो उत्पन्न चुंबकीय बल रेखाएं वो दीर्घवृत्त यानी कि इलिप्टिकल आकार की होती हैं। लेकिन जब सोलेनॉइड से इसकी तुलना करें तो सोलेनॉइड के द्वारा जो चुंबकीय बल रेखाएं बन रही हैं वो चुंबकीय बल रेखाएं से एग्जैक्टली रिजेंबल कर रही हैं। और इसलिए हम कहते हैं कि एक सोलेनॉइड यानी कि परिनालिका एक बार मैग्नेट की तरह कार्य करती है। अब बार मैग्नेट में हम जानते हैं दो ध्रुव होते हैं, एक उत्तरी ध्रुव और दूसरा दक्षिणी ध्रुव। और इसका चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं सोलेनॉइड की तरह रिजेंबल कर रही हैं, यानी कि सोलेनॉइड में भी दो ध्रुव होंगे, एक उत्तरी ध्रुव और दूसरा दक्षिणी ध्रुव। अब इसमें कौन सा छोर उत्तरी ध्रुव है और कौन सा छोर दक्षिणी ध्रुव है, इसको पहचानने का बच्चों एक आसान तरीका है। यदि सोलेनॉइड में धारा प्रवाहित हो रही है तो उसको एक साइड से हम देखें, यानी कि एक सिरे से देखें तो धारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रवाहित होते नजर आती है, जबकि दूसरे छोर से हम देखें तो धारा एंटी क्लॉकवाइज प्रवाहित होते हुए नजर आती है। अब जिस सिरे में धारा क्लॉकवाइज प्रवाहित होते नजर आ रही है उसकी आकृति हम देखें तीर के निशान के आधार पर, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में साउथ यानी कि एस की आकृति बन रही है, तो वहां पर हम कह सकते हैं साउथ पोल का निर्माण हो रहा है, यानी कि दक्षिणी ध्रुव का।
और जिस सिरे में धारा एंटी क्लॉकवाइज प्रवाहित होते नजर आ रही है, तो हम यहाँ पर इस आकृति को तीर के निशान के आधार पर बनाएं तो एन आकृति बनती है। यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज धारा प्रवाहित होने से उत्तरी ध्रुव का निर्माण होता है। तो इस प्रकार परिनालिका के भी दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, और इसीलिए इसका जो चुंबकीय क्षेत्र है वो बिल्कुल बार मैग्नेट की तरह रिजेंबल करता है। अब यहाँ हम देखें तो इस परिनालिका के अंदर जो चुंबकीय बल रेखा है वो एक दूसरे के समांतर है, यानी इसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होगा और तीव्र भी होगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि चुंबकीय बल रेखा एक दूसरे के समांतर है और पास-पास है, तो ये चुंबकीय क्षेत्र तीव्र भी होगा। जबकि परिनालिका के बाहर देखें तो चुंबकीय बल रेखाएं दूर-दूर हैं, मतलब यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम होगी और धीरे-धीरे हम जैसे ही परिनालिका से दूर जाते जाएं तो इसकी तीव्रता शून्य होते जाती है। बच्चों, एक आदर्श परिनालिका में उसकी जो त्रिज्या है, यानी उसकी जो फेरों की मोटाई है, या यूं कहें उसके एक फेरे की जो त्रिज्या है वो उसकी लंबाई की तुलना में बहुत कम होनी चाहिए। मतलब परिनालिका लंबी अधिक होती है और पतली होती है, इसीलिए उसके अंदर जब चुंबकीय क्षेत्र देखें तो वो एक समान रहेगा क्योंकि बल रेखाएं समांतर हो जाएंगी। उसके बाहर यदि हम चुंबकीय क्षेत्र देखें तो बहुत कम होता है और उसे हम नगण्य मान सकते हैं, और इसीलिए परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र शून्य लिया जाता है। तो यहाँ पर हमने एक आदर्श परिनालिका ली है। इस परिनालिका में एन फेरे हैं और जब इसमें से धारा प्रवाहित की जाएगी तो ये परिनालिका विद्युत चुंबक की तरह कार्य करेगी। बच्चों, परिनालिका के एक हिस्से पर मैंने गोले के अंदर क्रॉस का निशान डाला है और दूसरे इसके सिरे पर हमने, अ, गोले के अंदर डॉट का निशान डाला है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, यदि गोले के अंदर क्रॉस बना है मतलब उस जगह पर चुंबकीय बल रेखा अंदर की ओर होंगी उस तल के लंबवत, तो यहाँ बोर्ड के तल के लंबवत अंदर की ओर है और जहाँ पर गोले में बिंदु का निशान है वहाँ पे चुंबकीय बल रेखाएं बाहर की ओर होंगी उस तल के लंबवत। तो इस प्रकार यदि हम इस चित्र से देखें और परिनालिका से धारा प्रवाहित हो रही है तो एक हिस्से में इस परिनालिका के धारा इस तल के लंबवत अंदर जाती हुई नजर आएंगी और दूसरे तल से ये लंबवत बाहर की ओर आती हुई नजर आएंगी और इस प्रकार का चित्र हमको प्राप्त होगा और इसके बीच में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं समांतर होंगी।
अब हमको एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग करके यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एम्पियर लूप का चयन करना पड़ेगा और एम्पियर लूप का यदि हम चयन करते हैं तो यहाँ पर किसी भी आकृति का बंद लूप या बंद परिपथ हम नहीं लेते हैं। एम्पियर लूप का चयन करते समय हमें तीन मुख्य बातों को ध्यान में रखना होता है, जिसके बारे में चर्चा मैंने पहले भी की है। और उसके आधार पर यदि हम यहाँ पर एम्पियर लूप का चयन करें तो ये सर्कुलर नहीं होगा, क्योंकि यदि सर्कुलर लेंगे हम तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र इस पर स्पर्श रेखीय नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर जो एम्पियर लूप का चयन किया जाएगा वो आयताकार लूप होगा। और इस प्रकार हमने ए बी सी डी एक आयताकार लूप लिया है। इस आयताकार लूप में हम देखें दो भुजाएं समांतर होती हैं, तो एक भुजा इस परिनालिका के अंदर आ रही है और एक भुजा परिनालिका के बाहर, जबकि दो लंबवत भुजाएं यहाँ पर इस परिनालिका के लंबवत होगी। अब हमको इस परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। तो इस एम्पियर लूप में हम एक-एक भुजाओं के सहायता से चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे और सभी भुजाओं को हम जोड़ देंगे। जैसे कि एम्पियर का परिपथीय नियम कहता है integration of B dot D L, तो यहाँ पर हम integration B dot D L निकालेंगे, लेकिन इस पूरे बंद परिपथ का एक साथ नहीं बल्कि इसे टुकड़ों में ज्ञात करेंगे। प्रत्येक भुजाओं का हम सेपरेट ज्ञात करेंगे, A B, B C, C D और डी ए। और इस प्रकार हम इस फॉर्मूले को इस तरह से सेपरेटली लिख सकते हैं।
इस एम्पियर का परिपथ जो कि आयताकार रूप में है, ए बी सी डी के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन यानी कि integration of B dot D L बराबर, इसे हम चार भागों में लेंगे क्योंकि आयताकार के चार भुजाएं हैं। तो हम लिखेंगे समाकलन ए से B, B dot D L plus समाकलन बी से C, B dot D L plus समाकलन सी से D, B dot D L plus समाकलन डी से A, B dot D L. मतलब हमने इस बंद आयताकार परिपथ का कुल समाकलन किया है, इसकी प्रत्येक भुजाओं के रेखीय समाकलन को जोड़ दिया है। अब समाकलन ए से B, B dot D L बराबर होगा ए से B, B dot D L cos zero, क्योंकि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस ए बी के अनुदिश ही है, इसलिए इन दोनों के बीच का कोण शून्य होगा।
कॉस ज़ीरो का मान एक होता है, तो समाकलन a to b b dot dl होगा। B को हम समाकलन से बाहर निकाल देंगे। समाकलन a से b dl। अब जब इस अवयव को हम a से b जोड़ते जाएँगे तो इस तो इस आयताकार की भुजा AB का मान हमें प्राप्त होगा और इसका मान x है। तो हम समाकलन a से b dl बराबर लिखेंगे x, जहां x भुजा AB की लंबाई है। अब हम अगला समाकलन b से c b dot dl निकालते हैं, यानी कि भुजा BC के अलोंग हम चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन ज्ञात करेंगे। यहाँ पर हम देखें चुंबकीय क्षेत्र B और इस अवयव dl के बीच का कोण 90 डिग्री है। ये दोनों एक दूसरे पर लंबवत हैं और cos 90 का मान होता है शून्य, इसलिए यहाँ पर इंटीग्रेशन b से c b dot dl बराबर हो जाएगा शून्य। अब अगला समाकलन, समाकलन c से d b dot dl। इस स्थिति में हम देखें तो जो भुजा CD है वो परिनालिका के बाहर है और हम जानते हैं परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान शून्य होता है। तो जब हम b बराबर शून्य लिखेंगे तो यह समाकलन भी शून्य हो जाएगा, इसलिए समाकलन c से d b dot dl बराबर शून्य होगा। अब अगला समाकलन, समाकलन d से a b dot dl। यहाँ पर हम देखें कि भुजा AD चुंबकीय क्षेत्र B के लंबवत है, तो यहाँ पर भी इन दोनों के बीच का कोण 90 डिग्री होगा और cos 90 बराबर 0 होता है, तो यह समाकलन भी शून्य हो जाएगा। और ये सारे समाकलन का मान समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा इंटीग्रेशन बंद परिपथ बंद लूप के लिए b dot dl बराबर bx plus zero plus zero plus zero यानी कि bx। अब हम यहाँ पर एम्पियर का परिपथीय नियम लगाते हैं। एम्पियर के परिपथीय नियम के अनुसार समाकलन b dot dl बराबर होता है म्यू जीरो इंटू आई, जहां पर I उस एम्पियर के लूप से घिरी हुई धारा होती है। यहाँ पर एम्पियर का लूप आयताकार ABCD है, तो हमको इस आयताकार ABCD के से घिरी हुई कुल धारा ज्ञात करना है।
परिनालिका के प्रत्येक इकाई लंबाई में फेरों की संख्या n है, इसलिए x लंबाई के आयताकार लूप में फेरों की संख्या nx होगी। चूंकि प्रत्येक फेरे में I धारा प्रवाहित हो रही है, तो इस आयताकार लूप ABCD में जिसमें nx फेरे हैं, तो इसमें कुल धारा nxI होगी। इसीलिए एम्पियर का परिपथीय नियम कुछ इस प्रकार लिखा जाएगा। Integration of B dot D L बराबर म्यू जीरो इंटू आयत ABCD से घिरी हुई कुल धारा, यानी कि mu zero into N X I. अब समीकरण दो और तीन को बराबर करने से हमें मिलेगा बी एक्स बराबर mu zero N X I और यहाँ से बी बराबर होगा म्यू जीरो एन आई। और इस समीकरण से हम धारावाही परिनालिका के अंदर किसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर सकते हैं और इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दाएं हाथ के नियम के द्वारा दी जा सकती है। इसी व्यंजक के आधार पर अब हम एक आंकिक प्रश्न देखते हैं। 500 फेरे प्रति मीटर की परिनालिका में 3 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण ज्ञात कीजिए। यहाँ दिया गया है n बराबर 500 फेरे प्रति मीटर और धारा I बराबर 3 एम्पियर। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र परिनालिका के लिए होता है B बराबर mu zero N I. Mu zero का मान होता है four pi into ten to the power minus seven. N का मान लिखेंगे 500 और I का मान लिखेंगे 3। इनको हल करने पर हमें प्राप्त होगा one eight eight point eight into ten to the power minus five. तो, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B बराबर होगी 1.9 into ten to the power minus three tesla. इसे हम 1.888 into ten to the power minus three भी लिख सकते हैं और 1.88 मतलब 1.9 भी लिखा जा सकता है। तो यहाँ हमने राउंड अप करके लिखा है B बराबर 1.9 into ten to the power minus three tesla. अगला प्रश्न, एक परिनालिका की लंबाई 0.5 मीटर, इसमें फेरे 500 हैं। परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण ज्ञात कीजिए यदि इसमें 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है।
यह प्रश्न पहले वाले प्रश्न से अलग है, क्योंकि पहले वाले प्रश्न में 500 फेरे प्रति मीटर थे, यानी कि उसमें प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या दी गई थी, जिसे हम स्मॉल एन से प्रदर्शित करते हैं। लेकिन यहाँ पर 500 फेरे हैं, यानी कि यहाँ पर कुल फेरों की संख्या दी गई है, जिसे हम कैपिटल एन से प्रदर्शित करेंगे। और इसीलिए यहाँ पर सूत्र हो जाता है बी बराबर म्यू जीरो एन आई, क्योंकि प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या यदि n होगी तो कुल फेरों की संख्या n बराबर होगा n into L, और यहीं से हम देखें तो n बराबर होगा n upon L। अब प्रश्न में क्या दिया गया है? L बराबर 0.5 मीटर, R बराबर 1 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि वन अपॉन हंड्रेड मीटर या one into ten to the power minus two metre. कुल फेरों की संख्या n बराबर 500 और धारा I बराबर 5 एम्पियर। ये सारा मान इस समीकरण में रखने पर B बराबर होगा four pi into ten to the power minus seven into five hundred upon zero point five into five, और इसे सब और इन सबको हल करने पर हमें मिलेगा six point two eight into ten to the power minus three tesla.
अब बच्चों, हम एम्पियर के परिपथीय नियम का उपयोग करते हुए किसी टोरॉइड के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। अब ये टोरॉइड क्या होता है? हमने सोलेनॉइड को जाना। सोलेनॉइड यानी कि परिनालिका, तांबे की विद्युत रोधी तार के कई फेरे होते हैं जो कि हेलिकल स्ट्रक्चर के रूप में यानी कि स्प्रिंग के जैसे बनाए जाते हैं। अब इसी सोलेनॉइड को पकड़कर यदि इसके दोनों छोरों को हम वृत्ताकार देते हुए जोड़ दें तो जो आकृति प्राप्त होती है इसे हम टोरॉइड कहते हैं। और जब हम इस सोलेनॉइड के दोनों छोरों को मिलाने की कोशिश करते हैं, इस सोलेनॉइड का एक छोर उत्तरी ध्रुव की तरह कार्य करता है और दूसरा छोर दक्षिणी ध्रुव की तरह कार्य करता है। और इसमें से जो बल रेखाएं निकलती हैं उसका तो हमने पहले भी डिस्कशन किया है। अब जैसे ही इसको हम वृत्ताकार रूप में मोड़ने की कोशिश करते हैं, देखिए इसके चुंबकीय बल रेखाओं में किस प्रकार परिवर्तन होता जा रहा है। और जब हम इन दोनों छोरों को मिलाने की कोशिश करते हैं तो इस टोरॉइड के बाहर चुंबकीय बल रेखाएं समाप्त हो जा रही हैं, केवल टोरॉइड के अंदर ही चुंबकीय बल रेखाएं नजर आ रही हैं और ये चुंबकीय बल रेखाएं समकेंद्रीय वृत्त के रूप में हैं, जिसका केंद्र इस टोरॉइड का केंद्र ही होगा। और यहाँ पर देख रहे हैं कि ये चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं। ये वक्राकार तो हैं वृत्त के रूप में, पर एक दूसरे के समांतर हैं और इनका घनत्व भी अधिक है। तो टोरॉइड के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक समान होती है और अधिक होती है, जबकि टोरॉइड के बाहर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हम शून्य लेते हैं। यदि हम टोरॉइड का चुंबकीय क्षेत्र देखना चाहें तो हम इसे लोहे के चूर्ण द्वारा भी बना सकते हैं। यदि हम टोरॉइड के ऊपर लोहे का चूर्ण डालते हैं और उसके बाद उसको ठोकते हैं तो हम देखेंगे कि लोहे का चूर्ण बाहर पर तो कोई असर नहीं हो रहा है, लेकिन टोरॉइड के अंदर समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में अरेंज हो जा रहा है। यानी कि टोरॉइड के भीतर ही केवल चुंबकीय क्षेत्र रहता है। यदि टोरॉइड के अंदर के भाग को देखें या टोरॉइड के बाहर के भाग को देखें तो वहाँ चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। एक आदर्श टोरॉइड जब हम कंसीडर करते हैं तो उसकी त्रिज्या, मतलब जब गोल बनाने के बाद उसको वृत्ताकार शेप में लेने के बाद उसकी त्रिज्या होगी वो बहुत अधिक होती है उसकी मोटाई की तुलना में, और इसीलिए ही उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होता है और जबकि उसके बाहर दोनों ओर, चाहे हम गोले के अंदर लें या चाहे गोले के बाहर लें, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता शून्य ली जाती है। अब इस टोरॉइड के कारण यदि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है एम्पियर के नियम का उपयोग करके, तो सबसे पहले हमें एम्पियर लूप का चयन करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखते हैं एम्पियर लूप कैसा बनेगा। हम टोरॉइड के अंदर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं, तो एम्पियर लूप का चयन करने के लिए हम वही तीन विशेष बातों का ध्यान रखेंगे और इस कंडीशन में एम्पियर लूप एक वृत्ताकार मार्ग ही होगा, वृत्ताकार लूप ही होगा और इसकी त्रिज्या हम इसी केंद्र से ही लेंगे। और यहाँ पर हम देखें तो ये एम्पियर का लूप इस चुंबकीय बल रेखाओं के समांतर ही होगा। इसके अंदर चुंबकीय बल रेखाएं भी वृत्त के रूप में हैं और ये एम्पियर भी वृत्त के रूप में ही है। यानी यूं कहें कि ये जो एम्पियर लूप है ये इस टोरॉइड के अंदर जैसे चुंबकीय क्षेत्र है बिल्कुल वैसा ही होगा।
इस वृत्त के लिए B और dl एक दूसरे के समांतर होंगे, इसीलिए integration of B dot dl बराबर होगा integration B dl cos theta. यहाँ B और dl एक दूसरे के समांतर हैं, इसलिए थीटा बराबर शून्य होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे integration B dl cos zero. ये हम इंटीग्रेशन साइन के ऊपर एक गोला डालते हैं, इसका मतलब होता है कि यह समाकलन बंद परिपथ के लिए है, यानी कि बंद वक्र के लिए है।
कॉस जीरो का मान वन होता है, तो इंटीग्रेशन बंद लूप के लिए बी डी एल। अब यहाँ पर देखें बी का मान एक समान है यानी कि नियत है, इसे इंटीग्रेशन से बाहर कर देंगे तो हम लिख सकते हैं बी इंटीग्रेशन बंद परिपथ में डी एल। चूंकि टोराइड के अंदर उसके केंद्र ओ के समान दूरी पर स्थित प्रत्येक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वही रहती है, इसलिए हमने बी को इस समाकलन से बाहर निकाल दिया है। अब समाकलन dl का होगा टू पाई आर, जो कि इस वृत्त की परिधि होगी। समीकरण एक में यह मान रखने पर हमें मिलेगा इंटीग्रेशन बंद परिपथ में b डॉट dl बराबर b into two pi r. इसे हम समीकरण दो दे देते हैं। अब एम्पियर के परिपथीय नियम से समाकलन b डॉट dl बराबर होता है म्यू जीरो इंटू उस एम्पियर के लूप से घिरी हुई कुल धारा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे म्यू जीरो इंटू are त्रिज्या के वृत्त से घिरी हुई कुल धारा। तो पहले ये देखते हैं कि इस वृत्त के अंदर कुल कितने फेरे हैं। हम जानते हैं कि इस टोराइड के प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या n थी, तो इस आर त्रिज्या के वृत्त से घिरे हुए कुल फेरों की संख्या होगी n into two pi r, और इसीलिए इस आर त्रिज्या के वृत्त से घिरी हुई कुल धारा होगी n into two pi r into I. एक फेरे में बहने वाली धारा I है, तो कुल धारा ज्ञात करने के लिए हम एक फेरों में बहने वाली धारा को कुल फेरों की संख्या से गुणा कर देंगे, इसलिए हमें प्राप्त हुआ है n into two pi r into I. इसे हम समीकरण तीन दे देते हैं। समीकरण दो और समीकरण तीन इन दोनों के लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, तो राइट हैंड साइड भी बराबर होंगे, इसलिए हम लिखेंगे b into two pi r equal to mu zero into n into two pi r into I. Two pi r two pi r दोनों पक्षों से कैंसिल करने पर हमें मिलेगा b बराबर म्यू जीरो एन आई। और इस समीकरण से स्पष्ट है कि टोराइड के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता दूरी r पर निर्भर नहीं करती, अतः टोराइड के अंदर चुंबकीय क्षेत्र नियत होता है। यदि टोराइड की माध्य त्रिज्या r तथा उसमें कुल फेरों की संख्या n हो तो कुल फेरों की संख्या n बराबर होगी प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या इंटू टू पाई are. इसलिए हम n बराबर लिख सकते हैं n upon two pi r. और यह मान समीकरण चार में रखने पर हमें मिलेगा b बराबर mu zero N I upon two pi r. अब हम टोरॉइड के बाहर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। मान लीजिए टोरॉइड के बाहर बिंदु Q है जिस पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। बिंदु O को केंद्र मानकर R1 त्रिज्या का एक वृत्त खींचे जो Q से होकर गुजरता है। यह वृत्त एम्पियर लूप की तरह कार्य करेगा। हमने जाना था बच्चों कि जब हम एम्पियर लूप चुनते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखते हैं। इस एम्पियर लूप में कुछ विशेषताएं होनी चाहिए, इसलिए हमने जो एम्पियर का लूप लिया है वो वृत्ताकार होगा। इस लूप के अंदर कागज तल के बाहर निकलती हुई विद्युत धारा कागज तल के भीतर जाती हुई विद्युत धारा के द्वारा निरस्त कर दी जाती है। अतः इस लूप से घिरी हुई विद्युत धारा शून्य होगी। इस लूप के अंदर कागज तल से बाहर निकलती हुई विद्युत धारा कागज तल के भीतर जाती हुई विद्युत धारा के द्वारा निरस्त कर दी जाती है। अतः इस लूप से घिरी विद्युत धारा शून्य होगी। अतः एम्पियर के परिपथी नियम से integration of B dot D L बराबर म्यू जीरो इंटू शून्य होगा और B into two pi R one बराबर शून्य होगा, या यूं कहें तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान शून्य होगा। अतः टोरॉइड के बाहर चुंबकीय क्षेत्र शून्य होता है। अब टोरॉइड द्वारा घिरे रिक्त स्थान में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। बिंदु O को केंद्र मानकर R2 त्रिज्या का एक वृत्त खींचे जो R से होकर गुजरता है। यह वृत्त एम्पियर लूप की तरह कार्य करेगा। इस लूप से घिरी हुई धारा शून्य है। अतः एम्पियर के परिपथी नियम से integration of B dot D L बराबर म्यू जीरो इंटू जीरो और B dot two pi R two बराबर शून्य और B बराबर शून्य होगा। इस प्रकार टोरॉइड के भीतर खुले क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र का मान भी शून्य होता है।
डच भौतिकविद लॉरेंज ने चुंबकीय क्षेत्र में गति करते हुए आवेशित कणों का अध्ययन किया। उन्होंने बताया, जब कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उन कणों पर बल कार्य करता है और इस बल को चुंबकीय लॉरेंज बल के नाम से जाना जाता है। उनके अनुसार ये चुंबकीय लॉरेंज बल आवेश की मात्रा के समानुपाती होता है, यानी हम समीकरण के रूप में लिखें तो F समानुपाती है Q के। साथ ही ये लॉरेंज बल चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के भी समानुपाती होता है, यानी F समानुपाती होता है B के। ये लॉरेंज बल उस आवेशित कण के वेग के भी समानुपाती होता है, यानी F समानुपाती है V के। यदि आवेशित कण इस चुंबकीय क्षेत्र के साथ किसी कोण में गति कर रहा है, यानी कि वेग और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण यदि थीटा है, तो यह लॉरेंज बल इस कोण की ज्या के भी समानुपाती होता है, यानी कि F समानुपाती होगा साइन थीटा के, जहां थीटा V और B के बीच का कोण होता है। अब इन चारों समीकरणों को कंबाइन करें तो हम लिख सकते हैं F समानुपाती है Q V B sine theta के। समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं, नियतांक लगाते हैं, यहाँ नियतांक K लिखेंगे तो F इक्वल टू होगा K Q V B sine theta. ये K समानुपातिक नियतांक है जिसका मान मात्रकों की पद्धति पर निर्भर करता है। हम चुंबकीय क्षेत्र की ऐसी पद्धति इस्तेमाल करते हैं जहां पर K का मान 1 हो जाता है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं F equal to Q V B sine theta. यहाँ पर बल सदिश राशि है, वेग सदिश राशि है और चुंबकीय क्षेत्र भी सदिश राशि है। यहाँ पर हम देखें ये वेग और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये दोनों सदिश राशि है और इसके साथ हमने साइन थीटा लिखा है, जहाँ पे थीटा v और b के बीच का कोण है। तो यदि इस सूत्र को हम सदिश रूप में लिखें तो ये होगा सदिश F बराबर Q bracket के अंदर सदिश V cross सदिश B, यानी यहाँ पर दो सदिश V और B के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट आएगा, यानी कि सदिश गुणन। तो लॉरेंज बल का सदिश रूप है F सदिश इक्वल टू Q bracket के अंदर V सदिश क्रॉस B सदिश। F एक सदिश राशि है। यहाँ पर हम देखें कि F बराबर Q V cross B लिखा है, मतलब F की दिशा V और B दोनों के तल के लंबवत होगी, ना तो वो V की दिशा में होगा ना तो B की दिशा में, बल्कि जिस तल में V और B होंगे उसके लंबवत F की दिशा होगी। अब F की दिशा बताने के लिए हमारे पास दो नियम हैं। पहला फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड का नियम। फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार हम सबसे पहले अपने अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को एक दूसरे के लंबवत, परस्पर लंबवत स्ट्रेच करेंगे।
यहाँ पर जो तर्जनी होगी ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगी और ये जो मध्यमा है ये धन आवेश की गति की दिशा को बताता है। तो, बी यानी कि ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई बी, और ये धन आवेश की गति की दिशा हुई यानी कि वी। तो ये अंगूठा जो है वो धन आवेशित कण पर लगने वाले बल की दिशा को बताता है। आप देख सकते हैं कि ये अंगूठा इस तर्जनी और मध्यमा दोनों के लंबवत है। जिस तल में तर्जनी और मध्यमा है उस तल के लंबवत अंगूठे की दिशा है और इसलिए लॉरेंज बल की दिशा भी वी और बी के लंबवत होती है। यहाँ पर हमने ये धन आवेश की दिशा बताई है मध्यमा को। यदि आप ऋण आवेश की दिशा लेते हैं, मतलब किसी चुंबकीय क्षेत्र में ऋण आवेश गति कर रहा है, तो ऋण आवेश की गति की दिशा यदि मध्यमा लेते हैं तो फिर लॉरेंज बल की दिशा अंगूठे के विपरीत होगी, यानी कि अंगूठे से सीधे नीचे की ओर 180 डिग्री पे एंगल में लॉरेंज बल की दिशा बताई जाएगी। और इसको सिंपल से याद करने का तरीका ये है, जैसे कि हम लोग जानते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसको शॉर्ट फॉर्म में एस बी आई बोला जाता है। तो आप एस हटा के बस एफ याद रखिए, एफ बी आई. एफ मतलब बल, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और आई मतलब धन आवेश की दिशा यानी कि धारा कहलाती है। जब हम कहते हैं कि धन आवेश गति कर रहा है उसी दिशा को तो हम धारा की दिशा कहते हैं। तो ये धन आवेश की दिशा मतलब आई हो गया यानी कि धारा। तो आप एफ बी आई शब्द याद रखेंगे तो आपको लेफ्ट हैंड के, अ, फ्लेमिंग के नियम को लगाने में भी आसानी होगी। इस लॉरेंज बल के लिए हम राइट हैंड की हथेली का नियम भी देते हैं। राइट हैंड की हथेली का नियम देने के लिए हम अपने राइट हैंड की उंगलियों को खोलते हैं और अंगूठा को उंगली के परस्पर लंबवत स्ट्रेच करते हैं इस प्रकार, या उंगली और अंगूठे के बीच में 90 डिग्री का कोण बन रहा है। अब ये जो उंगलियां हैं ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है। ये अंगूठा धन आवेश की गति की दिशा बताता है, यानी धनावेश के वेग को दर्शाएगा। यहाँ पर हो गया बी, ये हो गया वी। अब लॉरेंज बल की दिशा इस हथेली के लंबवत होगी। आप यहाँ पर यदि इस हथेली पर कोई लंब इमेजिन करते हैं तो वो लंब चुंबकीय लॉरेंज बल की दिशा को बताता है। तो इस प्रकार लॉरेंज बल की दिशा को हम इन दोनों में से किसी भी नियम की सहायता से बता सकते हैं। अब इस लॉरेंज बल के सूत्र अनुसार हम विभिन्न स्थितियां देखते हैं। पहली स्थिति, जब V बराबर शून्य हो, V आवेश का वेग है। यदि आवेश का वेग शून्य है, इसका मतलब विराम अवस्था में है आवेश। यदि चुंबकीय क्षेत्र में कोई आवेश विराम अवस्था में हो तो सूत्र अनुसार देखें F बराबर Q V B sine theta. V को शून्य लिया, शून्य से किसी भी राशि को गुणा करोगे तो वो शून्य ही मिलेगा, तो यहाँ से F बराबर भी शून्य हो जाएगा। यानी कि कोई आवेश विराम अवस्था में चुंबकीय क्षेत्र में रखा हो तो उस पर कोई लॉरेंज बल कार्य नहीं करता। अब दूसरी स्थिति देखते हैं। यहाँ पर हमने थीटा बराबर जीरो या 180 डिग्री लिया है। थीटा बराबर जीरो या 180 का मतलब है कि आवेश चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति कर रहा है, या तो उसकी दिशा के अनुदिश होगा या तो उसकी दिशा के विपरीत होगा। दोनों स्थिति में हम देखें तो आवेश चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति कर रहा है। यदि आवेश चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति कर रहा है तो सूत्र अनुसार देखें F बराबर Q V B sine theta. Sine zero बराबर भी जीरो होता है और साइन 180 डिग्री बराबर भी जीरो होता है। तो चाहे जीरो रखें चाहे 180 डिग्री लें, यहाँ पर आ, लगने वाला बल शून्य हो जाएगा। तो यूँ कह सकते हैं कि आवेश जब चुंबकीय क्षेत्र के समांतर गति कर रहा होगा तो इस पर कोई भी लॉरेंज बल कार्य नहीं करेगा। अब अगली स्थिति देखते हैं, जब थीटा बराबर 90 हो। थीटा बराबर 90 है, इसका मतलब आवेश चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत गति कर रहा है। जब आवेश चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत गति करेगा, थीटा बराबर 90 है तो साइन 90 बराबर 1 होगा और यह साइन का अधिकतम मान होता है। तो इस कंडीशन में लगने वाला लॉरेंज बल भी अधिकतम होगा। यहाँ पर हम देखेंगे F बराबर Q V B sine 90 यानी कि 1 और F बराबर Q V B। तो अधिकतम बल कार्य करता है जब कोई आवेश चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत गति करता है।
तो यहाँ से यह स्पष्ट है कि इस स्थिति में F का मान अधिकतम होगा, पर इस बल की दिशा क्या होगी? यदि सूत्र को हम सदिश रूप में लिखें तो सदिश F बराबर Q into सदिश V cross सदिश B होता है। यानी F की दिशा कुछ इस प्रकार होगी कि ये जिस तल में V और B है उस तल के लंबवत होगी और इसकी दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार दी जा सकती है। यदि हम इस एनिमेशन से इसको समझने की कोशिश करें, मान लीजिए यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा N से लेकर S की ओर है, जो कि इस तीर के निशान के द्वारा दर्शाई जा रही है। तो इस चित्र से क्लियर है कि ये B की दिशा है। अब मान लीजिए कि आवेश इस पर लंबवत आगे की ओर गति कर रहा है, तो ये V की दिशा हुई। अब F की दिशा कुछ इस प्रकार होगी कि इन दोनों के लंबवत होगी। तो हम यदि इनके लंबवत तल की कल्पना करें तो ये F की दिशा होगी, मतलब इस आवेशित कण पर इसी डायरेक्शन पर बल कार्य करेगा।
चूँकि बल F वेग v के लंबवत कार्य करता है, इस बल द्वारा आवेशित कण पर किया गया कार्य शून्य होगा। अतः कार्य ऊर्जा के प्रमेय से कण की गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात उसकी चाल नियत रहेगी। आवेशित कण पर लगने वाले बल के बावजूद वह नियत चाल से गति कर रहा है। यह तभी संभव है जबकि आवेशित कण एक वृत्तीय मार्ग पर गति करे और इस प्रकार जब एक आवेशित कण एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत गति करता है तो उस कण की गति वृत्तीय गति हो जाती है और इस प्रकार वृत्तीय गति करने के लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल की पूर्ति लॉरेंज बल द्वारा की जाती है। मान लीजिए आवेशित कण का द्रव्यमान m है तथा वह r त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग में गति करता है, तब चुंबकीय लॉरेंज बल बराबर अभिकेंद्र बल होगा। और चुंबकीय लॉरेंज बल का फॉर्मूला हमने देखा QVB sine theta होता है और यहाँ थीटा का मान 90 है और साइन 90 बराबर 1 होता है, तो हम लिखेंगे QVB और अभिकेंद्र बल का मान होगा M V square upon R. तो इस सूत्र से हम देखें तो आर बराबर होगा M V upon Q B और यहाँ से हम देखें m into we यानी कि द्रव्यमान और वेग का गुणनफल संवेग के बराबर होता है, तो हम लिख सकते हैं आर बराबर P upon Q B। और इस समीकरण से हम देखें इस वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या इस कण के संवेग पर निर्भर करती है, या यूँ कह सकते हैं वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या कण के संवेग के समानुपाती होती है।
अब अगली स्थिति जहाँ पर आवेश चुंबकीय क्षेत्र के साथ कोई कोण बनाते हुए गति कर रहा है, यानी यहाँ पर V और B के बीच में कोई कोण है, मान लीजिए वो कोण थीटा लेते हैं। उस कंडीशन में जैसे ही ये चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो V सदिश यानी वेग सदिश को दो घटकों में बांटा जा सकता है। यहाँ पर इस वेग सदिश के दो घटक होंगे, एक कॉस घटक और दूसरा साइन घटक। कॉस घटक इस चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश होगा। जब ये चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश होगा तो इस घटक के कारण इस आवेश पर लगने वाले बल का मान शून्य होगा। अब दूसरा घटक है साइन घटक, यानी कि v sine theta, जो कि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत होगा। अब यह साइन घटक इस आवेश में अधिकतम लॉरेंज बल उत्पन्न करेगा और हम जानते हैं कि अधिकतम लॉरेंज बल के कारण उस आवेशित कण का मार्ग वृत्तीय होगा।
लेकिन पहले वाले घटक v cos theta के कारण लगने वाला बल शून्य था, यानी लगने वाला बल शून्य होगा तो उस वेग में कोई परिवर्तन नहीं होगा, यानी v cos घटक एज it is रहेगा और वो कण को आगे की तरफ खींचने का कोशिश करेगा, वो भी चुंबकीय क्षेत्र B के अनुदिश, और जो दूसरा बल है वो उसको वृत्तीय मार्ग में घुमा रहा है। अब एक बल क्षैतिज दिशा में चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश खींच रहा है और दूसरा बल उसे उसी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत वृत्तीय पथ पे घुमाने का प्रयास कर रहा है। अब इन दोनों बल का परिणामी ऐसा होगा, उस आवेश का जो रास्ता होगा वो वृत्ताकार ना होके हेलिकल हो जाएगा, यानी कि कुंडलिनी आकार का हो जाएगा। वो वृत्तीय गति करते करते आगे की ओर बढ़ेगा। तो इस प्रकार की कुंडलिनी पथ यानी कि हेलिकल पाथ उस आवेश की प्राप्त होगी और इस कुंडलिनी का अक्ष चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा। अब मान लीजिए कोई आवेश विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है। इस आवेश पर विद्युत क्षेत्र के कारण भी बल कार्य करेगा और चुंबकीय क्षेत्र के कारण भी बल कार्य करेगा। इन दोनों के कंबाइन इफेक्ट को, यानी कि विद्युत बल और चुंबकीय बल दोनों को एक साथ लिखें तो वो कहलाता है लॉरेंज बल। विद्युत क्षेत्र में किसी आवेश पर लगने वाला विद्युत बल होता है F equal to Q E, जहां E विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है और यह बल आवेश की वेग पर निर्भर नहीं करता। इस सूत्र में हम देख रहे हैं कि केवल वो आवेश की मात्रा और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर निर्भर कर रहा है, यानी कि आवेश स्थिर भी होगा तो भी उसमें बल कार्य करेगा। जबकि चुंबकीय बल इस आवेश पर लगने वाला F भी बराबर होगा Q V cross B, यानी कि ये बल आवेश के वेग पर भी निर्भर करता है। अब इन दोनों बलों को यदि हम एक साथ लिखें तो वो कहलाता है लॉरेंज बल। तो लॉरेंज बल F बराबर होगा F E plus F B, तो F बराबर होगा Q E plus Q V cross B। यहाँ Q common लेने पर हमें मिलेगा F बराबर Q bracket के अंदर E plus V cross B, और ये समीकरण लॉरेंज बल को दर्शाता है जो कि किसी आवेश पर विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर लगता है।
विद्युत बल, चुंबकीय बल। आवेश Q पर लगने वाले विद्युत बल का परिमाण निम्न है, F equal to Q E। आवेश Q पर लगने वाले चुंबकीय बल का परिमाण निम्न है, F equal to Q V B sine theta.
विद्युत बल का मान आवेशित कण के वेग पर निर्भर नहीं करता। चुंबकीय बल का मान आवेशित कण के वेग के परिमाण तथा दिशा दोनों पर निर्भर करता है। स्थिर आवेशित कण पर भी विद्युत बल लगता है। स्थिर आवेशित कण पर चुंबकीय बल नहीं लगता। विद्युत बल द्वारा आवेशित कण पर कार्य किया जाता है। चुंबकीय बल द्वारा आवेशित कण पर किया गया कार्य शून्य होता है। विद्युत बल सदैव विद्युत क्षेत्र के अनुदिश लगता है। चुंबकीय बल सदैव चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत लगता है। विद्युत क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने पर आवेशित कण का मार्ग परवलयकार होता है। चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने पर आवेशित कण का मार्ग वृत्ताकार होता है।